दोस्ती बहुत बहुत जरूरी होती है, तो सबसे पहली quality यही है कि हम जो सिर्फ Saturday Sunday इन दोस्तों से party करने के लिए मिल रहे हैं, वो आपके दोस्त नहीं होते हैं, वो आप बस entertainment के लिए आपको मस्ती करना है, मजा करना है तो आप मिल रहे हो, लेकिन actual जो आपके दोस्त होते है वो आपको भी सिखाते हैं, आप उनको भी सिखाते हैं, वो आपके साथ ग्रो करते हैं, तो सबसे पहली चीज़ के यही कि जरूरी नहीं है आपको अपने दोस्तों से हर एक interval में मिलना है, तब ही आपकी दोस्ती कायम रह सकती है, क्योंकि अब आप लोग आगे भढ़ रहे हैं, बिजी हो रहे हैं, काम कर रहे हैं, दूसरे शेहरों में पढ़ने जा रहे हैं, अगर आपकी दोस्ती सिर्फ मिलने मिलाने से और मस्ती करने से तो वो दोस्ती नहीं है, तो दूसरा आजकल जो एक trend बन चुका है, कि friends supportive होने चाहिए, तो supportive का मतलब यह नहीं कि तुम गल mentality एक नहीं होगी, तो भले ही आप अपने parents को कितना ही कहले कि हम कुछ नहीं करेंगे, अरे हम तो सिफ गूम रहे हैं, अरे हम वैसा कुछ नहीं करेंगे, करोगे, एक ना एक दिन जरूर करोगे, तो यह human nature है, आप जिसके जाद जादा समय बिताते हो, दीरे-दीर उसकी qualities वो behavior, वो pattern, वो mentality, वो mindset match होनी चाहिए, यह दोनों की, तभी आप एक साथ grow कर सकते हैं, वरना वो ही Saturday, Sunday मिलना और जिंदगी खराब करना यहीं हो पाए